एमआई निचले स्तर पर है, लेकिन पूरन की जीत एलएसजी को प्लेऑफ में ले जाने में विफल रही। तुषार और चावला के उल्लेखनीय प्रदर्शन के बावजूद, जिन्होंने तीन तीन विकेट लिए और Rohit Sharma की अड़तीस गेंदों पर अड़सठ रन की पारी के बावजूद Mumbai Indians एमआई को सीजन की दसवीं हार का सामना करना पड़ा। Lucknow Super Giants L S G ने छह विकेट पर दो सौ चौदह रन, पूरन पचहत्तर, राहुल पचपन, तुषार ने अट्ठाईस रन देकर तीन विकेट लिए, चावला ने उनतीस रन देकर तीन विकेट लिए, ने Mumbai Indians को छह विकेट पर एक सौ छियानवे रन, रोहित अड़सठ, धीर बासठ, बिश्नोई ने सैंतीस रन देकर दो विकेट लिए, नवीन ने पचास रन देकर दो विकेट लिए। हालांकि एलएसजी ने सीजन की अपनी सातवीं जीत हासिल की और चौदह अंक तक पहुंच गए, लेकिन उनके माइनस शून्य दशमलव छह छह सात के नेट रन रेट ने उन्हें पहले बल्लेबाजी करते हुए दो सौ चौदह रन का मजबूत स्कोर बनाने के बावजूद शीर्ष चार से बाहर रखा। टीम को अपने एन आर आर में पर्याप्त सुधार करने के लिए एक असंभव बड़े अंतर वाली जीत की आवश्यकता थी। डॉट Nicholas Pooran ने एलएसजी को एक परिचित संकट से बचाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उनकी उनतीस गेंदों में पचहत्तर रनों की पारी ने एक अनुभवहीन एमआई आक्रमण के खिलाफ एक सुस्त पारी को मजबूत किया, जिसमें प्रमुख खिलाड़ी जसप्रीत बुमराह और अर्जुन तेंदुलकर गायब थे। डॉट थोड़ी देर की बारिश की देरी के बाद Rohit Sharma की बाउंड्री की झड़ी से प्रेरित होकर एमआई ने मजबूती से पीछा करना शुरू किया। हालांकि वे बिना किसी नुकसान के अट्ठासी रन से लड़खड़ाकर पांच विकेट पर एक सौ बीस रन पर आ गए, जिससे एक सफल लक्ष्य का पीछा करने की यथार्थवादी उम्मीदें खत्म हो गईं। डॉट यह परिणाम Hardik Pandya की नई कप्तानी के तहत तीन सीजन में एमआई के दूसरे अंतिम स्थान पर रहने का प्रतीक है। एलएसजी अपने तीन सीजन के इतिहास में पहली बार प्लेऑफ से चूक गया। डॉट देवदत्त पडिक्कल को शीर्ष पर एक और मौका देने का एलएसजी का निर्णय निरर्थक रहा, क्योंकि वह शून्य पर आउट हो गए। तुषारा और तेंदुलकर ने बल्लेबाजों को शुरुआत में परेशान किया। Piyush Chawla ने स्टोइनिस और हुडा को तेजी से आउट किया, जिससे दसवें ओवर तक एलएसजी का स्कोर तीन विकेट पर उनहत्तर रन हो गया। पूरन ने KL Rahul की धीमी स्कोरिंग को छिपाकर मैच का पासा पलट दिया। राहुल के तैंतीस गेंदों पर चालीस रनों की पारी को पूरन के आक्रामक ओवर में अंशुल कंबोज के बाईस रन और तेरहवें ओवर में Hardik Pandya के लगातार छक्कों ने मात दे दी। चौदहवें ओवर में पूरन का आक्रामक रुख जारी रहा। उन्होंने तेंदुलकर की चोट का फायदा उठाया, जिससे स्थानापन्न गेंदबाज नमन धीर को आक्रमण में लाया गया।
वह ओवर उनतीस रन तक गया, जिससे एल एस जी का कुल स्कोर काफी बढ़ गया। डॉट राहुल के साथ पूरन की साझेदारी और आयुष बडोनी के अंतिम आक्रमण दस गेंदों में बाईस रन ने एल एस जी को छह विकेट पर दो सौ चौदह रन तक पहुंचाया। डॉट Rohit Sharma ने अपने हालिया खराब फॉर्म के बावजूद शानदार पारी खेली। डेवाल्ड ब्रेविस के साथ साझेदारी करते हुए उन्होंने आक्रामक रूप से दो सौ पंद्रह रन के लक्ष्य का पीछा किया और स्वतंत्र रूप से बाउंड्री लगाई। रोहित की अट्ठाईस गेंदों की अर्धशतकीय पारी में छह चौके और एक छक्का शामिल था, जिसने एमआई को शुरुआत में मजबूत स्थिति में ला दिया। डॉट हालांकि एल एस जी स्पिनरों कृणाल पंड्या और Ravi Bishnoi के आने से स्थिति बदल गई। उनके कड़े स्पेल और तेज क्षेत्ररक्षण ने एमआई की प्रगति को धीमा कर दिया और पतन का कारण बना। डॉट ब्रेविस को आउट करने के लिए कृणाल का शानदार कैच और उसके बाद सूर्यकुमार यादव को शून्य पर आउट करने से एमआई अस्थिर हो गया। रोहित को आउट करने के लिए बिश्नोई का कैच और हार्दिक की रन बनाने में असमर्थता ने एमआई को परेशान कर दिया। नेहल वढेरा के आउट होने से एमआई के लक्ष्य को और झटका लगा, लेकिन नमन धीर की अट्ठाईस गेंदों में नाबाद बासठ रन की पारी ने कुछ सांत्वना दी। उनके आविष्कारशील शॉट्स और देर से की गई सफलता ने एमआई को एक सौ छियानवे तक पहुंचा दिया, लेकिन यह पर्याप्त नहीं था। डॉट उन्नीसवें और बीसवें ओवर में तीन छक्कों ने कुछ समय के लिए एमआई की उम्मीदों को पुनर्जीवित कर दिया, लेकिन कृणाल की उत्कृष्ट सीमा रेखा क्षेत्ररक्षण ने एल एस जी की जीत को सील कर दिया, जो एमआई के निराशाजनक सीजन को रेखांकित करता है।